Hello students, today we are going to study pharmacology first unit fifth topic that is opioid analgesic and antagonist. तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने ओपॉइड्स के बारे में डिस्कस किया था, आज हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। फिर से एक बार देखेंगे कि ओपॉइड्स का क्लासिफिकेशन कितने टाइप के होते हैं और मॉर्फिन ड्रग्स के बारे में हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, आज हम आगे की ड्रग्स के बारे में देखेंगे। Firstly we will discuss about codeine, ठीक है। Natural, semi synthetic and synthetic तीन टाइप के हमारे ओपॉइड्स अल्कोलाइड थे, जिसमें कि हम लोगों ने मॉर्फिन के लिए डिस्कस कर लिया था। आज कोडीन के बारे में पढ़ेंगे। Codeine is a natural opioid and one of the principal alkaloid of opium. It has very low affinity for opioid receptor. तो जो हमारा कोडीन है ये भी एक नेचुरल ओपॉइड है और कहाँ से, हमारा पेपेवर सोनिफिनम से भी मिलता है हमें। और लेकिन इसकी जो एफिनिटी होती है टुवर्ड्स our opioid receptor वो बहुत कम होती है, बहुत ही लो होती है। बात करते हैं फार्माकोकाइनेटिक की, तो ओरल बायो अवेलेबिलिटी इसकी 50% होती है and 10% is metabolized to morphine and the rest is metabolized to inactive conjugated compound. तो 10% का मेटाबॉलिज्म मॉर्फिन के साथ हो जाता है एंड बाकी का मेटा जो मेटाबॉलिज्म होता है वो इनएक्टिवेटेड कंजुगेटेड कंपाउंड्स के साथ हो जाता है, ठीक है। अब इसके इफेक्ट्स देखते हैं तो ये क्या क्या इफेक्ट्स कॉज करते हैं। लाइक ये लिटिल यूफोरिया कॉज करते हैं, मींस कि हमने बताया लास्ट लेक्चर में भी हम लोग कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि यूफोरिया क्या होता है। एंड लो अब्यूज पोटेंशियल, जो पोटेंशियल है हमारा लो, लो अब्यूज पोटेंशियल का मतलब बेसिकली ये होता है कि non therapeutic use of drug, ठीक है, even once to achieve a desired psychological और फिजियोलॉजिकल इफेक्ट। मान मीन्स इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो थेराप्यूटिक ड्रग का जो डोज था उसको ना लेके हमने उसकी डोज ज़्यादा ले ली या कम ले ली, उसकी वजह से जो इफेक्ट आया है, ठीक है, उसको हम कहते हैं अब्यूज पोटेंशियल किसी भी ड्रग का। तो इनका क्या है, ये लो अब्यूज पोटेंशियल होती हैं, ठीक है। कोडीन is less sedative होता है ये, ठीक है, रिस्पिरेटरी डिप्रेशन कॉज करता है और डिसओरिएंटेशन एंड एक्साइटमेंट कॉज करता है, ठीक है। सेडेटिव इफेक्ट है मीन्स की पेन का परसेप्शन तो कम करेगा और कॉन्शियसनेस भी कॉज करेगा और डिसओरिएंटेशन होगा मीन्स कि हमें बहुत ही कंफ्यूजिंग स्टेट होगी, हम कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे, एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा होगा, जो हमारा जीआईटी है उसमें कॉन्स्टिपेशन होगा। Dihydrocodeine is a semi synthetic derivative of, इसका जो सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव है वो डाईहाइड्रोकोडीन है।
जिसके फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट सेम इसके इफेक्ट जैसे ही होते हैं। ऑक्सीकोडीन वो मोर इफेक्टिव होता है, बट जो उसका अब्यूजिंग पोटेंशियल होता है वो इससे ज़्यादा होता है, ठीक है। कोडीन का अब्यूजिंग पोटेंशियल लो होता है, जबकि ऑक्सीकोडीन का अब्यूज पोटेंशियल ज़्यादा होता है। Now moving next drug that is pethidine meperidine, ठीक है। One by tenth as potent as morphine but efficacy is similar. अब इसकी इफिकेसी जो है मॉर्फिन से सिमिलर होती है, लेकिन one by ten one by ten part ही इसका पोटेंट होता है एज अ मॉर्फिन, ठीक है। अब ये क्या काम करते हैं, ये भी सिडेशन कॉज करते हैं, यूफोरिया कॉज करते हैं, रिस्पिरेटरी डिप्रेशन कॉज करते हैं and similar abuse potential cause करते हैं। एनाल्जेसिक भी, एनाल्जेसिक एक्शन भी प्रोड्यूस करते हैं। जितनी डोज पे हमें एक्शन चाहिए एनाल्जेसिया का, पेन परसेप्शन, पेन परसेप्शन को रिड्यूस करने के लिए उसी डोज पे ये डिप्रेशन भी कॉज करते हैं। Less spasmodic action on smooth muscle, इनका जो स्पैज्मोटिक एक्शन है वो कम होता है हमारी स्मूथ मसल में। लेस मियोसिस मीन्स कॉन्ट्रैक्शन भी कम, constipation and urinary retention cause करते हैं। और ये rapid but short duration of action होते हैं, रैपिडली काम करते हैं लेकिन इनका जो ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होता है वो टू टू थ्री आवर्स होता है, बहुत ही कम होता है। वैगोलिप्टिक इफेक्ट देते हैं, मीन्स जो हमारे हार्ट की वेगस नर्व है उनमें इफेक्ट देते हैं, जिसकी वजह से टैकीकार्डिया प्रोड्यूस होता है। ये डिवाइड करते हैं एंटीट्यूसिव एक्शन को, एंटीट्यूसिव एक्शन का डिवाइड कर देते हैं। फार्माकोकाइनेटिक ओरली वेल अब्जॉर्ब्ड होते हैं, बायोअवेलेबिलिटी इनकी फिफ्टी परसेंट होती है और जो इनका इफेक्ट है वो टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में दिख जाता है, ठीक है, क्योंकि ओरली अब्जॉर्ब्ड हो रहे हैं, ओरली अब्जॉर्ब्ड होने के बाद इनका जो इफेक्ट है टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में दिखेगा। और जो इनका पेरेंटल एडमिनिस्ट्रेशन एक्शन होता है ये लॉन्ग लास्ट करता है टू टू थ्री आवर और मेटाबॉलिज्म लिवर में होता है, एक्सक्रीटेड आउट यूरिन के थ्रू होते हैं, ठीक है। तो एब्जॉर्ब ओरली हुए, मेटाबोलाइज लिवर में हुए और यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट आउट हो गए। एडवर्स इफेक्ट की बात करें तो सिमिलर एज अ मॉर्फिन, जैसे मॉर्फिन के हमने एडवर्स इफेक्ट पढ़े थे वैसे ही इनके भी होंगे। लाइक एट्रोपिन लाइक इफेक्ट देखने को मिलेंगे जो एट्रोपिन में हम लोगों ने देखे थे, like dry mouth, blurred vision, tachycardia. Vagolytic effect हम पढ़ ही चुके हैं कि टैकीकार्डिया, बीपी बढ़ जाता है, ब्लर्ड विजन, विजन ब्लर्ड हो जाती है, ड्राई माउथ, माउथ में ड्राइनेस हो जाती है, मीन सिक्रेशन भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो रहे हैं। ओवरडोज की वजह से ट्रेमर हो जाता है, मिड्रियासिस हो जाता है। पहले तो हमने पढ़ा कि इनका एक्शन होता है लेस मियोसिस, कॉन्ट्रैक्शन कम करते हैं, लेकिन अगर ओवरडोज देंगे तो वो कॉज करेंगे मिड्रियासिस। मिड्रियासिस एंड मियोसिस हम लोगों ने ग्लाउकोमा डिजीज में पढ़ा था। डेलीरियम कॉज होता है, कन्वर्जन कॉज होता है due to norpethidine accumulation, बहुत ज़्यादा अक्यूमुलेशन हो जाएगा।
तो उसकी वजह से क्या कन्वल्जन कॉज होंगे, ट्रेमर, कपकपी कॉज होगी, ठीक है, ओवरडोज, ये सारे काम कब हो रहे हैं, ओवरडोज में हो रहे हैं। फिर यूजेस एज एनाल्जेसिक कर रहे हैं सबसे पहले तो as a substitute of morphine, अगर मॉर्फिन नहीं प्रेजेंट है तो उसके सब्सटीट्यूट में हम पैथिडीन का यूज़ कर रहे हैं। प्री एनेस्थेटिक मेडिकेशन में करेंगे, एनेस्थीसिया देने से पहले की जो मेडिकेशन है उसमें हम यूज़ कर सकते हैं ताकि जो हमारी सर्जरी परफॉर्म हो रही है वो प्रॉपर परफॉर्म हो सके। As analgesic during labour, less fatal respiratory depression, इसको हम यूज़ कर सकते हैं जब लेबर पेन होता है तब एज ए एनाल्जेसिक पेन को कम करने के लिए, क्योंकि इसमें जो रिस्पिरेटरी डिप्रेशन का चांसेस होता है वो बहुत कम होता है, वो कम हो सकता है। एज लेबर पेन के ड्यूरिंग द लेबर पेन जो भी रिस्पिरेटरी डिप्रेशन होने वाला है उसमें ये हेल्पफुल होते हैं उसको रिमूव करने में। Now moving कि अब जो हमारी ये जितनी भी ड्रग्स हम पढ़ रहे हैं, ओपॉइड एल्कोलाइड जो पढ़ रहे हैं, ओपॉइड एनाल्जेसिक पढ़ रहे हैं, हम हर ड्रग में ये पढ़ते हैं कि ये ड्रग अपना एक्शन प्रोड्यूस करेगी, कब प्रोड्यूस करेगी, जब भी वो किसी रिसेप्टर के साथ बाइंड होगी तब वो अपना बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स देगी, तब वो अपना एक्शन प्रोड्यूस करेगी, ठीक है। तो अब ये जो हमारी ओपॉइड एल्कोलाइड है ये क्या किस पे बाइंड होते हैं इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं कि इनकी बाइंडिंग कहाँ होती है, कौन से रिसेप्टर हैं जो इनकी एक्शन को प्रोड्यूस करने में इन्वॉल्व हैं। तो बेसिकली तीन तरीके के रिसेप्टर हैं जिनको हम ओपॉइड रिसेप्टर कहते हैं, म्यू, कप्पा एंड डेल्टा। और इनके सब टाइप्स भी हैं, म्यू का सब टाइप्स है mu one, mu two, kappa का है K one, K two, K three and delta का है delta one and delta two. इनकी लोकेशन के बारे में बात करें तो ये पेरिफेरल नर्व्स एंडिंग में प्रेजेंट होते हैं, प्री एक्यूडक्टल ग्रे में प्रेजेंट होते हैं, मिड ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं, ब्रेन स्टेम में प्रेजेंट होते हैं जिसमें मेडुला, हाइपोथैलेमस एंड एमाइग्ला होता है, स्पाइनल कॉर्ड में प्रेजेंट होते हैं। अब जो ये हमारे ओपॉइड्स होते हैं, ठीक है, ये एगोनिस्ट भी होते हैं, पार्शियल एगोनिस्ट भी होते हैं एंड कॉम्पिटिटिव एगोनिस्ट भी होते हैं। रिसेप्टर पे जब भी हमारे ओपॉइड्स रिसेप्टर पर काम करेंगे अपने, तो उनके तीन नेचर होते हैं, एगोनिस्ट की तरह भी काम करते हैं, पार्शियल एगोनिस्ट की तरह भी काम करते हैं और कॉम्पिटिटिव एगोनिस्ट की तरह काम करते हैं। मीन्स कहने का मतलब ये है कि ये उनके एक्शन को बढ़ाएंगे भी या उनके कुछ स्पेसिफिक रिसेप्टर पे बाइंड करके उन स्पेसिफिक रिसेप्टर के एक्शन को बढ़ाएंगे, सबके नहीं बढ़ाएंगे, या फिर सारे रिसेप्टर पे अपना जो इफेक्ट है वो उनसे कॉम्पिटिट करके उनका इफेक्ट नील करेंगे, नल करेंगे, ठीक है। तो जो भी, लेकिन जो ये इनका इफेक्ट जो आ रहे हैं एगोनिस्ट, पार्शियल एगोनिस्ट और कॉम्पिटिटिव एगोनिस्ट की वजह से, ये ये डिपेंड करता है हमारा nature of interaction and affinity to these drug, ठीक है। अब ये जो बाइंडिंग का इनका नेचर कैसा है, ड्रग हमारी कैसी है, किस नेचर की है और इनकी एफिनिटी किस रिसेप्टर पे ज़्यादा है, ये उस पर डिपेंड करता है, उसके अकॉर्डिंग ये अपना एक्शन प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। Morphine is agonist of all but affinity is higher for mu. Means जो मॉर्फिन हमारी ड्रग है वो एगोनिस्ट है, सारे के लिए एगोनिस्ट का काम कर रही है। मीन्स कि उसका, उसके फेवर में बहुत सारी ड्रग्स काम करेंगी जो उसी की तरह काम करेंगी, लेकिन इनकी एफिनिटी जो होती है वो म्यू रिसेप्टर पे एक्शन प्रोड्यूस करने की बहुत ज़्यादा होती है। जैसा कि हमने अभी बात की है कि nature of interaction and affinity पे डिपेंड करता है। सो जो मॉर्फिन है वो उसकी एफिनिटी म्यू रिसेप्टर पर ज़्यादा होगी। नाउ ये चार्ट देखिए, इसमें जितने भी रिसेप्टर यूज हो रहे हैं उनकी लोकेशन क्या है, कैसे काम कर रहे हैं, उसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन दी हुई है, ठीक है। Like mu receptor, kappa receptor and delta receptor, इनकी लोकेशन कहाँ है? Mu one supraspinal, mu two spinal पे है, के वन की लोकेशन कहाँ है? के वन स्पाइनल पे है, के थ्री सुप्रा स्पाइनल पे है, डेल्टा स्पाइनल पे है और सुप्रा स्पाइनल पे है। तो आप देख रहे हैं ना, डेल्टा में स्पाइनल सुप्रा स्पाइनल पे दिखाया गया है, लेकिन जो हमारे म्यू वन म्यू टू की है, के वन के, के थ्री की है, वो अलग अलग पोजीशन दिखाई गई है, ठीक है। नाउ इफेक्ट्स देखते हैं। जब म्यू रिसेप्टर पे हमें क्या क्या देखने को इफेक्ट मिल रहे हैं, एनाल्जेसिया मिल रहा है, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो रहा है, सिडेशन हो रहा है, यूफोरिया हो रहा है, मियोसिस हो रहा है, फिजिकल डिपेंडेंस हो रहा है and loss of GI motility हो रहा है, ठीक है। अब अगर हम कप्पा रिसेप्टर की बात करें तो कप्पा रिसेप्टर पे हमें क्या क्या इफेक्ट देखने को मिल रहा है? के वन वो सॉरी स्पाइनल एनाल्जेसिया देखने को मिल रहा है, डिस्फोरिया देखने को मिल रहा है, सिडेशन, साइकोमैमेटिक इफेक्ट देखने को मिल रहा है एंड फिजिकल डिपेंडेंट डिपेंडेंस देखने को मिल रही है। बात करें हम डेल्टा रिसेप्टर की तो कौन कौन से इफेक्ट देखने को मिल रहे हैं? Spinal analgesia, affective behaviour, respiratory depression and reduce GI motility. GI को कोई जीआई मोटिलिटी रिड्यूस हो रही है हमारे म्यू में भी और डेल्टा में भी। एगोनिस्ट की बात करें तो म्यू रिसेप्टर के एगोनिस्ट कौन है जो उसमें एक्शन को बढ़ाते हैं? Morphine, codeine, fan fentanyl and pentazocine, ठीक है। और अगर कापा रिसेप्टर की बात करें, कापा के एगोनिस्ट कौन है? तो pentazocine. Okay, now moving complex action opioids and opioids antagonist. अब हम बात कर रहे हैं ओपॉइड एंटागोनिस्ट। अभी तो हमने एनाल्जेसिक की बात की, लेकिन अब जो हमारी एनाल्जेसिक ड्रग हैं उनके ड्रग को इनहिबिट करने वाली ड्रग के बारे में हम बात करेंगे। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, हम ओपॉइड एंटागोनिस्ट के बारे में क्यों पढ़ रहे हैं? बिकॉज कभी-कभी ऐसी कंडीशंस भी हो जाती हैं कि जैसे हमने लास्ट ड्रग मॉर्फिन में देखा कि उसका एडिक्शन भी हो सकता है, टॉलरेंस भी हो सकता है और फिजिकली डिपेंडेंसी भी हो सकती है। तो उस डिपेंडेंसी की वजह से अगर हमारी बॉडी में इन ओपॉइड एल्कोलॉइड का अमाउंट बहुत ज़्यादा हो गया तो वो टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस करेगा। तो उस टॉक्सिसिटी को कम करने के लिए हम ओपॉइड एंटागोनिस्ट को देते हैं। हाँ, क्योंकि और कई बार ऐसा भी होता है कि हम थेरापेटिक डोज पे भी उसके टॉक्सिक इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं हमें। तो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए we are using opioid antagonist, because antagonist का जो काम होता है वो यही होता है कि किसी भी ड्रग के एक्शन को ख़त्म कर देना, जो उसका एक्शन है उसको कम कर देना, उसकी बाइंडिंग साइट पे खुद बाइंड होकर, ठीक है। तो अब हम पढ़ते हैं कितने तरीके के एंटागोनिस्ट हैं, एगोनिस्ट हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं agonist, antagonist, kappa analgesic, nalorphine, pentazocine, butorphanol, ठीक है। तो ये एगोनिस्ट का भी काम कर रहे हैं, एंटागोनिस्ट का भी काम कर रहे हैं, ठीक है। पार्शियल और weak mu agonist, antagonist buprenorphine and pure antagonist naloxone, naltrexone and nalmefene. तो हम बात करें तो पहला जो हमारी कैटेगरी है वो तो एगोनिस्ट एंटागोनिस्ट का काम कर रही है, दूसरा है जो वो पार्शियली काम कर रहा है, पार्शियल एगोनिस्ट का काम कर रहा है, और तीसरा जो है वो प्योर एंटागोनिस्ट है, मतलब वो दोनों का काम नहीं कर रहे, उनका बस एक ही काम है कि वो एंटागोनाइज कर देंगे जो हमारे ओपॉइड एनाल्जेसिक है उनके एक्शन को। तो सबसे पहले हम नैलोफ्रेन की बात करें, एगोनिस्ट एंटागोनिस्ट, क्योंकि ये दोनों का काम कर रहे हैं। अब ये इनका यूज नहीं होता है, ठीक है, पहले ये यूज किए जाते थे as a opioid antagonist, but antagonism is restricted to mu receptor only and agonist of kappa receptor. तो बेसिकली इनका जो इफेक्ट देखने को मिलता था एज अ एंटागोनिस्ट वो म्यू रिसेप्टर पे देखने को मिलता था, बाकी पे कप्पा रिसेप्टर पे इनका एगोनिस्ट का इफेक्ट होता था। अब इनके जो ड्रॉबैक्स थे, इनको लेने के बाद जो इफेक्ट्स आते थे वो होता था डिस्फोरिया एंड साइकोमाइमेटिक इफेक्ट, ये इस तरीके के इफेक्ट देखने को मिलते थे, एडीआर देखने को मिलते थे। बात करें हम पेंटाजोसिन की, तो सेम कैटेगरी की ड्रग है, ये भी वीक अल्फा रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है, ठीक है। अल्फा पे इसकी जो एंटागोनिस्ट एक्टिविटी है ये वीक वहाँ पे होती है एंटागोनिस्ट का इफेक्ट, बट एगोनिस्ट एक्शन अपना ये कप्पा रिसेप्टर पे शो करते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं और ओरली दिए जाते हैं, आईएम रूट से हमारे दिए जाते हैं एंड लो अब्यूज लायबिलिटी की कैटेगरी के ही होते हैं। फार्माकोकाइनेटिक की बात करें तो इनका जो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होता है हाई होता है।
बट ये इफेक्ट ओरली ये बहुत इफेक्टिव होते हैं। हाफ लाइफ इनकी थ्री टू फोर आवर्स होती है। लीवर में मेटाबोलाइज होते हैं और मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है इनको ग्लूकोइरोनाइड कंजुगेशन के थ्रू। ये वाटर सॉल्युबल ड्रग में कन्वर्ट होते हैं। डोज की बात करें तो orally five fifty to hundred M G और पेरेंटली की बात करें I am route से तो three thirty to sixty M G. And uses की बात करें तो ये इंजरी, पेन की इंजरी में आ, होते हैं कि इंजरी हो गई है उसमें जो पेन प्रोड्यूस हो रहा है, बर्न्स में जब जल जाते हैं तब, फ्रैक्चर जब होता है तब, ट्रॉमा हो जाता है, या कैंसर में, या ऑर्थोपेडिक मैन्यूवर्स में, मीन्स कि फोर्टेजेसिक एंड फोर्टिमिन के जो इंजेक्शन हमारी हड्डियों टूटने में इंजेक्शन पेन के दिए जाते हैं उनमें हम इनका यूज़ करते हैं पेंटाजोसिन का, ठीक है। Now moving next drug हमारी है नालेक्सोन, ठीक है। ये क्या है, प्योर एंटागोनिस्ट है, मीन्स इनका ये काम ही होता है कि ये जो हमारे ओपॉइड एनाल्जेसिक हैं इनके एक्शन को कम्प्लीटली हटा देना, नल कर देना, ठीक है। तो सबसे पहले बात करें competitive antagonist of all type of opioid receptor. ये जितने भी ओपॉइड रिसेप्टर हैं सबके लिए एंटागोनिस्ट का एक्शन प्रोड्यूस करते हैं because they are pure antagonist, but block mu receptor at much lower doses. Lower dose पे ये म्यू रिसेप्टर को ब्लॉक करते हैं, ठीक है। बाकी सब में तो नॉर्मल हो जाता है, बट म्यू रिसेप्टर पे इनकी जो ब्लॉकिंग है वो लोअर डोज पे होती है। Always injected IV, IV route के थ्रू दिए जाते हैं, zero point four to zero point zero eight M G. And अगर बात करें इनके सिम्टम्स की, तो जो भी सिम्टम्स प्रोड्यूस होते हैं लाइक कि ज़्यादा ओवरडोज की वजह से कोमा में है पर्सन या उसको रिस्पिरेटरी डिप्रेशन हो गया है, तो ये उसके एक्शन को क्या करेंगे, एंटागोनाइज कर देंगे और क्या करेंगे बदले में रिस्पिरेटरी स्टिमुलेशन कॉज करेंगे, ठीक है। और जो भी रिप्लेसमेंट है ओपॉइड के जो मॉलिक्यूल हैं ओपॉइड एनाल्जेसिक के, उनको बहुत जल्दी रिप्लेस करके अपना एक्शन उनके अगेंस्ट में शो कर देते हैं। At high dose four to ten M G antagonize action of nalorphine and pentazocine. अगर ये हाई डोज पे दिए जाएंगे तो ये एंटागोनाइज एक्शन प्रोड्यूस करेंगे नैलोफ्रीन एंड पेंटाजोसिन की तरह। नेक्स्ट हम बात करें विड्रॉल सिम्टम्स, तो विड्रॉल सिम्टम्स कब देखने को मिलेंगे, 0.4 mg doses morphine and 4.4 to 5 mg doses nalorphine and pentazocine पे अपने विड्रॉल सिम्टम्स को करेंगे, ठीक है। बात करें कि ये जो हमारे इंडिजिनस ओपॉइड्स हैं जो बेसिकली पेन के स्पेसिफिक रिस्पॉन्स में काम करते हैं, उन पे ये अपना एक्शन प्रोड्यूस करते हैं। Antagonize respiratory depression of diazepam and N two O, जो रिस्पिरेटरी डिप्रेशन हो जाता है डायजेपम एंड एन टू ओ की वजह से, उसको भी ये एंटागोनाइज कर देते हैं। तो क्या कॉज करेंगे, इसका जस्ट अपोजिट इफेक्ट कॉज करेंगे, रिस्पिरेटरी स्टिमुलेशन।
बात करें इनके यूजेस की, तो एक्यूट मॉर्फिन पॉइजनिंग में जैसा कि हम डिस्कस कर चुके हैं कि एंटागोनाइज एंटागोनिस्ट का हम यूज ही तभी कर रहे हैं जब उस चीज़ की अधिकता हो गई हो और उसकी वजह से टॉक्सिक इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहे हो, तो मॉर्फिन पॉइजनिंग में करते हैं। न्यू बॉर्न में अगर ओपॉइड पॉइजनिंग हो गई है न्यू बॉर्न बेबीज में तो उनमें हम यूज़ करते हैं। Reverse respiratory depression, respiratory depression में करते हैं। मॉर्फिन का एडिक्शन हो गया है उसकी वजह से अगर टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस हो गई है तो उसमें करते हैं। अल्कोहल इंटॉक्सिकेशन में करते हैं, मीन्स जो लोग अल्कोहल लेना स्टार्ट करते हैं और उनका अल्कोहल लेने का जो तरीका होता है उसकी वजह से उनको अल्कोहल पॉइजनिंग हो जाती है और उनके जो फिजिकल इफेक्ट है और निगेटिव बिहेवियर है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम कर ली होती है, जिसकी वजह से सिम्टम्स लाइक वॉमिटिंग शुरू हो जाती है, हाई डोज पे स्लर्ड स्पीच हो जाता है, वॉकिंग नहीं कर पाते हैं। उस कंडीशन में हम इसका यूज़ करते हैं उसको ओवरकम करने के लिए ताकि टॉक्सिसिटी कम प्रोड्यूस हो। Now moving on the mechanism of action of naloxone की जो हमारे ओपॉइड एंटागोनिस्ट हैं ये कैसे काम कर रहे हैं। तो फर्स्टली दो फिगर बने हुए हैं। तो जो पहला फिगर है उसमें आप देखिए कि जो हमारे ओपॉइड्स हैं वो, जैसा कि हम लोग मॉर्फिन में भी डिस्कस कर चुके हैं मॉर्फिन ड्रग में कि कैसे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है इसका। तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो हमारा ओपॉइड है, ओपॉइड एनाल्जेसिक है, वो अपने रिसेप्टर्स पे बाइंड हो रहे हैं और एक्शन प्रोड्यूस कर रहे हैं। आप पहले फिगर में देख सकते हैं कि opioid attach to the receptor, वो रिलीज हुए, जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर को एक्टिवेशन हुआ, एडेनाइल साइक्लेज के थ्रू अपना इन्होंने सिनेप्टिक वेसिकल में पहुंचे, वहां से अपना एक्शन शो करके ये पहुंच गए अपने जगह पे। लेकिन जब उनकी अधिकता हो गई है तब वो क्या कर रहे हैं, वो हमारे लिए टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं। उसको कम करने के लिए क्या हुआ, जो एंटागोनिस्ट हैं अब वो वहां बाइंड होंगे जहां पर हमारे ओपॉइड एनाल्जेसिक बाइंड हो रहे थे। ये ओपॉइड एनाल्जेसिक की बाइंडिंग को रोकेंगे क्योंकि इनका काम ही है एंटागोनिस्ट करना, एंटागोनाइज कर देना उनके एक्शन को। तो आप नेलोक्सोन को देख सकते हैं कि जहां पर ओपॉइड की बाइंडिंग थी वहां पर नेलोक्सोन बाइंड हो गए हैं जाके, जिसकी वजह से जो उनकी वजह से इफेक्ट आ रहा था अब वो इफेक्ट नहीं आएगा, अब वो इफेक्ट एंटागोनाइज हो जाएगा। अब नेलोक्सोन उनकी जगह पर बाइंड होके अगर हमें डिप्रेसिव एक्शन मिल रहा था तो हम नेलोक्सोन जब बाइंड हो जाएगा तो उसकी जगह हमें स्टिमुलेटिंग एक्शन प्रोड्यूस होगा। तो these are the mechanism of action of opioid antagonist कि how they are antagonize the action of opioid analgesic and produce effects. ठीक है, तो this is all about opioids and opioid antagonist. Thank you.